परिचय बच्चो आज में तुम्हें परमाणू की सनचना प्राकरण की विशे में बताऊंगा परमाणू द्रवी की मोलभूतिकाईयां हैं हमारे चारों और की हर वस्तू परमाणूं से बनी है प्रारूपी परमाणू प्राटोनों के नाभिक का बना होता है और neutron वा electron इस नाभिक के परिताह चक्कल लगाते हैं शिक्षक महोदै मेरा एक प्रश्ण है हमारे चारो और की वस्तुएं विभिन पदार्तों से बनी है तो ये कैसे संभव है कि परमाणू द्रवी की आधार भूत एकाईयां है शाबाश अच्छा प्रश्ण है राकेश जैसा कि तुम जानते हो कि सभी वस्तुएं विभिन सामग्रियों जैसे कि प्लास्टिक, रपर, लोहे इत्यादी से बनी होती है इनमें अणूं के विन्यास तथा प्रकार अलग-अलग तरह के होते हैं तथा अणूं या दो या दो से अधिक परमाणों का समू होता है तो इस तरह से परमाणों ही मूल भूतिक आई है चात्रों, आईए परमाणों के बारे में और अधिक चर्चा करें उद्धेश इस पाट के अंत में आप निम्मन करने में सक्षम हो जाएंगे परमाणू के थौम्सन मोडल को जानना परमाणू के कक्षा को परिभाशित करना परमाणू विए स्पेक्ट्रम का विशलेशन करना हाइडोजन परमाणू के बोर मौडल की विवेजना करना हाइडोजन परमाणू के उर्जैस्तरों के बारे में जानना हाइडोजन परमाणू के लाइन स्पेक्ट्रम का विशलेशन करना बोर के तुईतिये अभी ग्रिहित का दे प्रॉकली के स्पष्टी करण के बारे में जानना थॉम्सन का पर्माणू मॉडल सन 1898 में जे जे थॉम्सन ने पर्माणू का एक मॉडल प्रस्तावित किया जिसे प्लम पुडिंग मॉडल भी कहा जाता है उन्होंने बताया कि पर्माणू किसी धनात्मक दरल जैसे की पुडिंग से भरा होता है जिसमें इलेक्ट्रोन इस तरह अंतस्थापित रहते हैं जैसे की तर्बूज में बीच गोली ये मॉडल की त्रिजिया लगभग दस की घात माइनस आट सेंटिमीटर होती है धनात्मक तरल पर कुल धनावेश समान होता है जो इलेक्ट्रोनों के रिनावेशों द्वारा सम्मितिक रूप से संतुलित रहता है लेकिन इस मॉडल को अस्विक्रित कर दिया गया क्यूंकि ये मॉडल रदर फोर्ट द्वारा किये गए प्रयोगों के परिणामों को संतुष्ट करने में विफल रहा एल्फा कड़ों के प्राकिर्णन का प्रयोग रदर फोर्ट ने धातू की पतली पन्यों पर एल्फा कड़ों को प्रक्षे पित कराया और प्रक्षे पित कड़ों के विक्षेपन वाले पत्वों का अवलोगन किया प्रयोगिक वैवस्था एक रेडियो धर्मीस रोज से उस सर्जित एलफा कर्ण लेट की इंटों से गुजर कर एक संकीन पुंज के रूप में संरेखित होते हैं पुंज को धातू की एक पतली पन्नी पर प्रक्षेपित कराया गया जिसकी मोटाई 2.1 गुणे 10 की घात माइनस 7 मीटर थी प्राकिर्नित एलफा कर्णों का विक्षेप मापने के लिए एक घुरुनी संसूचक का प्रियोग किया गया जिसमें जिंग सलफाइट का एक पड़ता और एक सूक्ष्म दर्शी था प्रेक्षण अधिकांश एलफा कर्ण धातों की पन्नी से इस तरह सीधे गुजर जाते हैं जैसे वे रिक्तिस्थान में गए हों आपतित कर्णों में से केवल 0.14 प्रदिशत ही एक डिग्री से अधिक प्राकिर्नित होते हैं इन कर्णों का एक छोटा अंच 90 डिग्री से बड़े विशाल कर्णों द्वारा प्राकिर्नित होता है जिन में से कुछ लगभग 180 डिग्री कर्णों से प्राकिर्नित होते हैं रदर फोर्ट ने निम्न मानेताओं के आधार पर एक सिध्धान तविक्सित किया एल्फा कर्णों और नाभिक बिंदू द्रविमान एवं आवेश होते हैं एल्फा कर्णों तथा नाभिक के बीच केवल एक वैद्युद स्थेतिक प्रतिकर्शी बल कारे करता है एल्फा कड़ू की तुलना में नाभिक इतना भारी होता है कि ये उनकी अन्योन निक्रिया की दौरान गती नहीं करता एल्फा कड़ू का प्रक्षे पत्ध चुँकि वैद्युत इस्थेतिक बल एक बटे आर वर्ग विचलित होता है एल्फा कड़ू का प्रक्षे पत्ध अती परवलई होता है जहां आर एल्फा कण और नाभिक के बीच तादक्षनिक प्रिथकन है नाभिक तथा एल्फा कण की गदी की आरंबिक रेखा के बीच की अभिलंबवत दूरी संगट्य प्राचल कहलाती है रदर फोट ने थीटा प्रकिर्णन कोण से परदे पर पहुँचने वाले एल्फा कणों की संख्या एन थीटा प्रती इकाई क्षित्रभल परिकलित किया और पाया की एन थीटा साइन थीटा बटे दू की खाद चार के वित क्रमानुपादी होता है कान तथा नाभिक के बीच की निकटतम दूरी से नाभिक का आकार लगभग 10 की खाद माइनस 14 मीटर से लेकर 10 की खाद माइनस 15 मीटर तक होने का पता चलता है परमानु से संबन्धित कोई इलेक्ट्रोन नाभिक के पाहर आपेक्षिक बड़े आयतन वाले माने गए परमानु में बड़ा खाली स्थान होने के कारण अधिकांश एलफ़कर्ण पतली पन्नी से बिना फिक्षेपित हुए निकल गए रदर फोट का परमानु मॉडल रदर फोट के प्राकेडन के प्रयोग ने नाभिकी ये परमानु मॉडल को जन्म दिया इसकी मुख्य विशेष्टाएं निम्न हैं परमानु में धनावेशित तथा भारी क्रोड होती है जो नाभिक कहलाता है परमानु के आकार की तुल्ला में नाभिक बहुती कम इस्थान गेड़ता है नाभिक कई इलेक्ट्राणों से खिरा रहता है जिससे परमानों विद्यतिक रूप से उधासीन हो जाता है इलेक्ट्रानों को नाभिक की ओर विद्ध बल अकर्शित करता है जिसके विरुथ अपने इस्थानों पर बने रहने के लिए वे नाभिक के परिताह कक्षाओं में चक्कल लगाते हैं इलेक्ट्रान की कक्षाएं इलेक्ट्रानों से घिरा होता है घूमते इलेक्ट्रानों तथा नाभिक के बीच आकर्शन का वैद्ध इस्थेतिक बल इलेक्ट्रानों को उनकी कक्षाओं में बनाए रखने के लिए अपिक्षित अभिकेंद्रिय बल प्रदान करता है उनके सम्बंदित मानों को प्रतिस्थापित करने पर हम पाते हैं कि म वी वर्ग कुड़ें आर बराबर है एक बटे चार पाई एपसिलोन नौट इ वर्ग बटे आर वर्ग हम इस समीकरण को निम्निवत भी लिख सकते हैं आर बराबर ही वर्ग बटे चार पाई एपसिलोन नौट mg फी वर्ग हाइडरोजन परमाणों में इलेक्ट्रोन की गतीज उर्चा एवं वैदित इस्तेतिक इस्तितिज उर्चा निम्ननुसार व्यक्त है k बराबर 1 बटे 2 mv वर्ग बराबर e वर्ग बटे 8 pi epsilon not r तथा u बराबर minus e वर्ग बटे 4 pi epsilon not r अता एक हाइडोजन परमाणों में इलेक्ट्रोन की कुल उर्जा निम्न होगी e बराबर k प्लस u जो minus e वर्ग बटे 8 pi epsilon not r के बराबर है इलेक्ट्रोन की कुल उर्जा रिनात्मक है इसकार्थ है कि इलेक्ट्रोन नाभिक से बंधा है परमाणविये स्पेक्ट्रम हाइडोजन जैसी गैस से भरी निर्वादित कांच नलिका में इस्थेत दू इलेक्ट्रोडों के मध्थे परियाप्त उच्च विभवांतर प्रयोक्त करके विद्ध जुम किये विकरण उस सर्जित किया जा सकता है यदि उस सर्जित रेखाओं का विशलेशन किया जाए तो विविक्त रेखाओं की श्रंखला देखी जाती है जिसमें प्रत्येक रेखा एक विशिष्ट तरंग देर्थ के संगत होती है काली प्रिष्ट भूमी में चमकीली रेखाओं की ऐसी श्रंखला उस सरजन रैखिक स्पेक्ट्रम कहलाती है जब किसी गैस से श्वैत प्रकाश गजरता है तो पारगत प्रकाश में कुछ काली रेखाएं होती हैं ये काली रेखाएं गैस की सामगरी का अफशोशक रैखिक स्पेक्ट्रम कहलाती है द्रिश्चिक शेत्र में रेखाओं का समुहूं बामर्श रेणी कहलाता है ये रेखाएं निवन समी करन द्वारा वर्णित की जा सकती है एक बटे लेम्डा बड़ाबर आर एक बटे दो वर्ग माइनस एक बटे एन वर्ग यहां एन के मान तीन, चार, पाँच वा इसी प्रकार अन्ने हो सकते हैं तथा आर रेट बर्ग नियतांक है जिसका मान एक दशमलव शूनने नौ साथ तीन साथ तीन तो गुणे दस की खाथ साथ प्रति मीटर होता है द्रिशिक शित्र के बाहर इस्थे दरेखाओं की अन्ने श्रेणियां निम्न है लाइमेन श्रेणि जो निम्न रूप में व्यक्त है एक बटे लेम्डा परापर आर एक बटे एक वर्ग माइनस एक बटे एन वर्ग यहां एन के मान दो तीन चार पाँच वा इसी प्रकार अन्ने हो सकते हैं पाशन श्रेणि जो निम्न रूप में व्यक्त है एक बटे लेम्डा पराबर आर एक बटे तीन वर्ग माइनस एक बटे एन वर्ग यहाँ एन के मान चार, पाँच, छह, साथ वा इसी प्रकार अन्य हो सकते हैं ब्रेकेट श्रिणी जो निम्र रूप में व्यक्त है एक बटे लेम्डा पराबर आर एक बटे चार वर्ग माइनस एक बटे एन वर्ग यहाँ एन के मान पाँच, छह, साथ, आर्ट वा इसी प्रकार अन्य हो सकते हैं फंड श्रिणी जो निम्र रूप में व्यक्त है एक बटे लेम्डा बराबर आर एक बटे पांच वर्ग माइनस एक बटे एन वर्ग यहाँ एन के मान छह, साथ, आठ, नौ वा इसी प्रकार अन्ने हो सकते हैं हाइड्रोजन परमाणू का बोर मौडल परमाणू के बोर मौडल के मूल अभिक्रिहित निम्न है इलेक्ट्रोन नाभिक के परितहा कूलॉम बल के प्रभाव में विशिष्ट वृत्तिय कक्षाओं में घूमता है जो स्थैतिक कक्षाओं कहला दी है इन कक्षाओं में इलेक्ट्रोन विद्द चुम किये तरंगें उस सर्जित नहीं करता इसलिए परमाणू इस्थाई रहता है स्थैतिक कक्षाओं वे होती हैं जिनके लिए इलेक्ट्रोन के कोणिये समवेग एल का मान एच पटे दो पाई का पूनांक गुणज होता है एल बराबर एन एच पटे दो पाई जहां एन कक्षा की कौनिटम संख्या के रूप में ग्याद है तथा एच प्लांक का नियतांक है यदि इलेक्ट्रोन एक स्थैतिक कक्षा से दूसरी स्थैतिक कक्षा में चाते हैं तो ये नियू आवरित्ती का एक फोटॉन उससा जित करता है जो EI माइनस EF पटे एच दोरा व्यक्त है हाईडोजन परमाणों के लिए बोर कक्षाओं की त्रिच्या हम जानते हैं कि हाईडोजन परमाणों के लिए वृत्तिय कक्षा की त्रिच्या E वर्ग पटे चार पाई एपसिलोन नौट MV वर्ग होती है हमें NV कक्षा की त्रिच्या ज्याद करनी है जो कोणिय सम्वेक पर बोर के कौन्टमी गरण नियम को संतुष्टि करती है LN बराबर M, VN और RN का गुणन फल जो NH पटे दो पाई के बराबर है जहां N बराबर 1,2,3 और इसी प्रकार अन्ने तथा VN इलेक्ट्रोन की NV कक्षा में चाल है इस सम्वेकरण को निम्न रूप में लिखा जा सकता है VN बराबर NH पटे दो पाई M, RN उप्रोक्त दोनों सम्वेकरणों की तुल्ना करने पर हम वेक तथा NV कक्षा की त्रिज्या का वेंजक प्राब्द करते हैं VN बराबर एक बटे N गुणे E वर्ग बटे दो एपसिलोन नौट H तथा RN बराबर N वर्ग गुणे H वर्ग एपसिलोन नौट बटे पाई M E वर्ग बराबर N वर्ग A नौट जहां A नौट बराबर 0.529 अंग्स्ट्राम हाइटोजन परमाणों के उर्जा इस्तर हम जानते हैं कि हाइटोजन परमाणों की कुल उर्जा, इलेक्ट्रोन की गतिज उर्जा तथा नाभिक के कुलोंग शित्र में इसकी इस्तिज उर्जा का योग होती है इस समीकरण को निम्नवत भी लिखा जा सकता है इन बराबर मे की खात चार बटे आठ एपसिलोन नौट वर्ग एन वर्ग एच वर्ग जहां इन बराबर मे की खात चार बटे आठ एपसिलोन नौट वर्ग एच वर्ग इन बराबर दो दशमलव तो कुणें दस की खात माइनस अठारा जूल जो तेरा दशमलव छे इलेक्ट्रो वोल्ट के बराबर है उप्रोक्त समीकरण को निम्रवद भी लिखा जा सकता है इन बराबर माइनस तेरा तशमलव छे बटे एन वर्ग एलेक्ट्रो वोल्ट इन समीकरणों दोरा विर निर्दिष्ट उर्जाएं हाइड्रोजन परमाणों के उर्जा इस्तर कहलाती है यह इस्तर रिनात्मक रूप से इंगित करते हैं के हाइड्रोजन परमाणों एक आबद्ध निकाए होता है नियुनतम इस्थेतिक उर्जा अवस्था जो की तलस्थ अवस्था भी कहलाती है न पराबर एक के संगत होती है और इसकी उर्जा इए एक बराबर माइनस तेरा दशमलाव छे इलेक्ट्रोवोल्ट होती है अगली अवस्था जो की प्रथम उत्तेजित अवस्था कहलाती है न पराबर दो के संगत होती है तथा इसकी उर्जा इए दो पराबर माइनस तीन दशमलाव चार इलेक्ट्रोवोल्ट होती है तथा इसी प्रकार आगे अन्य अवस्थाएं होती है कौांटम संख्या बढ़ते जाने के साथ संगत उर्जा शूने के निकटाती जाती है परमाणों की तलस्त आवस्था से मुक्द होने के लिए इलेक्ट्रोवोल्ट द्वारा आवश्यक न्यूनतम उर्जा परमाणों की आइनन उर्जा कहला दी है अधा हाइडोजन परमाणों की आइनन उर्जा 13.6 इलेक्ट्रोवोल्ट हो दी है उदारण आईए बोर के हाइडोजन परमाणू मॉडल का एक उधारण देखें बोर के हाइडोजन परमाणू की तलस्त अवस्था में इलेक्ट्रोन द्वारा उस्टरजेत विकिरण की नियूनितम से अधिक्तम तरंग तैर्थ का अनुपात क्यात करें आईए इसका हल देखें इलेक्ट्रोन दो उर्जा स्तरों एन एक और एन दो के बीच पारगवन के संगत विकिरण उर्जा तेरा दशमलव छे गुड़ें एक पटे एन एक वर्क माइनस एक पटे एन दो वर्क एलेक्ट्रोवोल्ट होगी इ नियूनतम है जहां एन एक पराबर एक और एन दो पराबर दो इ नियूनतम पराबर है तेरा दशमलव छे गुड़ें तीन बटे चार एलेक्ट्रोवोल्ट इ अधिक्तम है जहां एन एक पराबर एक और एन दो पराबर अनन्त अब इनियुनतम एवं इनियुनतम का अनुपात लेने पर हम पाते हैं कि E 99 बटे E अधिकतम बढ़र 3 बटे 4 या λैम्डा निउनद्म बटे लैम्डा अधिकतम बढ़र 3 बटे 4 अता, बोर के हाइडोजन परमाणों की तलस्त अवस्था में इलेक्ट्रों द्वारा उच्सर्चित विक्रण की नियुनितम से अधिक्तम तरंग तैर्द का अनुपाद तीन अनुपाद चार होगा हाइडोजन परमाणों का लाइन स्पेक्ट्रम परमाणों के निकाए में सामान तापान पर अधिकांश परमाणों तलस्त अवस्था में रहते हैं यदि हाइडोजन परमाणों के ऐसे निकाए पर श्वेध प्रकाश डाला जाता है तो संक्रमित प्रकाश के विविद तरंग तैर्धियों वाले विक्रण नहीं होते Hydrogen का ये अफ्शोषण Spectrum Lie-Man-Shrinya के संगत होता है Electron shows द्वारा विक्रण से उर्जा अफ्शोषित करने के पश्चाथ निम्न तर उर्जा अवस्थाओं से उच्छतर उर्जा अवस्थाओं में जाने पर अफ्शोषण spectrum प्राप्त किया जाता है अफ्शोशित विक्रण की आवरित्ती निम्न द्वारा व्यक्त है H NU H L बराबर E उच्छे माइनस E निम्न कमरे के तापपान पर बहुत कम इलेक्ट्रोन उच उर्जा वस्थाओं N बराबर दो और तीन में होते हैं विभिन उर्जास तरू में इलेक्ट्रोनों की संख्या तापक्रमद्वारा निर्धारित की जाती है उच्छेतर तापमान पर हाइड्रोजन के अधिक संख्या में इलेक्ट्रोन N बराबर दो इस तर में होते हैं अफ्शोषण रेखाओं का तरंग्दैर्थ उच्छर्जन रेखाओं के समान होता है उच्छित प्रकाश तथा अफ्शोषद प्रकाश की आवरित्ती परिकलित करने के लिए इस संबंध का उप्योग किया जाता है E2-E1 बराबर H new 12 जो Hc बटे लेमड़ा 12 के पराबर है बोर के क्वान्टमी करन के दूतिय अभिक्रहित का दे ब्रॉगली द्वारा स्पष्टी करन दे ब्रॉगली ने कक्षा में घूमते इलेक्ट्रॉन के कोण ये संवेक पर क्वान्टमी करन प्रतिबंद की व्याख्य प्रस्तुत की दे ब्रॉगली के अनुसार जब कोई इलेक्ट्रॉन एक परमाणों की स्थेतिक कक्षा में होता है तो ये एक प्रकार की अनुनादी स्थिती में होता है इलेक्ट्रोन के तरंग तैर्द पर अनुनादी दशा के लिए आविशक होता है कि एक इसकी कक्षा की परिधी पर एक स्थाई तरंग बनाई रखी जाए आताहा इलेक्ट्रॉनों की गख्षा की परिधी में इसके देब्रॉगली तरंग देर्थ की एक पोडांग संख्या होती है दो पाई आर बराबर एन लेम्टा जहां एन बराबर एक दो तीन इत्यादी एम तरविमान तथा वीचाल वाले इलेक्ट्रॉन के लिए देब्रॉगली तरंग देर्थ ह पटे एम्वी होगा इसे इस रूप में लिखा जा सकता है एम्वी आर पराबर एन एच पटे दो पाई ये बोर का कोनिय समवेग कौन्टमिंग करण प्रतिबंध है क्या आप चानते हैं प्रमाण में पर्माणों की संख्या लिखने के लिए दस से अस्तिशोने लखाने होंगे कुछ निश्चित दशाओं में पर्माणों को दो सो प्रकार के अल्प जीवी अव पर्माणविक करणों में विभक्त किया जा सकता है नाभी के करण विविद अन्न अतिसुक्ष्म करणों से बने होते हैं जो कौर के कहलाते हैं अठारा सो नब्बे के दशक में विख्यानिकों का विजार था कि पर्माणों बिलेट की गेंदों की तरह ठोस होते हैं और पूर्टा अविखंडनिये होते हैं इलेक्ट्रोन प्रोट्रोनों से 1836 कुने छोटे होते हैं इसलिए इनका भार लगभग नगरने होता है सारांश आये हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं कन तथा नाभिक के बीच की निकर्टन दोरी से नाभिक का आकार लगभग 10 की घाथ माइनस 14 मीटर से लेकर 10 की घाथ माइनस 15 मीटर तक होने का पता चलता है पर्माणू में धनावेशित तथा भारी क्रोड होती है जो नाभिक क्यलाता है पर्माणू के आकार की तुल्ला में नाभिक बहुत ही कम स्थान गेरता है नाभिक कई इलेक्ट्रोनों से गिरा रहता है, जिससे परमाणूं वैद्यूतिक रूप से उधासीन हो जाता है इलेक्ट्रोनों को नाभिक की ओर विद्ध बल आकर्शित करता है जिसके विरुद्ध अपने स्थानों पर बने रहने के लिए वे नाभिक के परिता कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं जब किसी गैस से श्वेध प्रकाश गजरता है तो पारगत प्रकाश में कुछ काली रेखाएं होती है ये काली रेखाएं गैस की सामगरी का अफशोशन रैकिक स्पेक्ट्रम कहलाती है इलेक्ट्रोन नाभिक के परिता कूलोंबल के प्रभाव में विशिष्ट वृतिय कक्षाओं में घूमता है जो स्थैतिक कक्षाओं कहलाती है पर्माणू की तलस्त अवस्था से मुक्त होने के लिए इलेक्ट्रोन द्वारा आविश्यक नियुनतम उर्जा पर्माणू की आइनन उर्जा कहलाती है इलेक्टोन द्वारा बिक्रंड से उर्जा अफ्योशित करने के पश्चाद निम्नतर उर्जा अवस्थाओं से उच्छतर उर्जा अवस्थाओं में जाने पर अफ्योशन स्पेक्टरम प्राप्त किया जाता है झाल झाल